जय हिंद साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Mukesh Mahendra education पर और मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों कक्षा बारह भूगोल का ardhvaarshikpaper है राजस्थान बोर्ड का, इसको आपको अच्छे से याद करना है, ठीक है। आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पेपर है और जिनका भी अभी भूगोल का एग्जाम नहीं हुआ है तो इस पेपर को अच्छे से याद करके जाएंगे दोस्तों एग्जाम में, ठीक है। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन मिलेंगे आपके पेपर में, इसको अच्छे से याद करना है इस पेपर को, ठीक है। सभी मोस्ट क्वेश्चन है, देख सकते हो। यहाँ पर जो खंड ए के अंदर एक नंबर के अंदर जो क्वेश्चन पूछा आपको वो ये पूछा है कि मानव भूगोल अस्थिर पृथ्वी और क्रियाशील मानव के बीच परिवर्तनशील संबंधों का क्या है, अध्ययन है। ये परिभाषा किसकी है? तो ये परिभाषा आपके जो किसकी है दोस्तों, एल एन सी सैंपल की है, यानी ऑप्शन नंबर इसका ए जो है वो राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सी जनसंख्या परिवर्तन का घटक नहीं है? जनसंख्या परिवर्तन का घटक नहीं है, जन्म दर तो है, मृत्यु दर तो है, प्रवास तो है, लेकिन यहाँ पर आवास जो है ये जनसंख्या परिवर्तन का घटक नहीं है, यानी सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे दे रखा तीसरा कि निम्न में से प्रवास का प्रतिकर्ष कारक है। एक होता है आपके सामने अपकर्ष कारक और दूसरा होता है प्रतिकर्ष कारक। अपकर्ष का तो होता है अपनी ओर आकर्षित करना, अब प्रतिकर्ष का मतलब किसी स्थान को छोड़कर चले जाएंगे। जहां काम के बेहतर अवसर होंगे तो क्या उस स्थान को छोड़ेंगे? नहीं छोड़ेंगे। जहां पर शांति मौजूद है, ठीक, सुख शांति से लोग रहते हैं तो हम उस स्थान को नहीं छोड़ेंगे। वहां की जलवायु अनुकूल है तो वहीं पर हम रहना पसंद करेंगे। जहां पर बेरोजगारी होगी तो दोस्तों हम कहाँ जाएंगे? नहीं। तो वहां पर देखो ये प्रतिकर्ष कारक ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट हो जाएगा। आगे देखिएगा चौथा आपके सामने दे रखा है दोस्तों, निम्न में से कौन सी कृषि आधारित उद्योग नहीं है? कौन सा कृषि आधारित उद्योग नहीं है? चीनी तो है भाई, सूती वस्त्र तो है, जूट है, ऊनी वस्त्र यहाँ पर नहीं है, क्योंकि ऊनी वस्त्र तो आपको पता होगा भेड़ से भी तैयार की जाती है, तो यहाँ पर ऊनी जो है, ऊनी वस्त्र ये कृषि आधारित उद्योग नहीं है। नेक्स्ट पांचवा देखिएगा, विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? पार कैनेडियन रेल मार्ग, पार साइबेरियन रेल मार्ग, संघ और प्रशांत रेल मार्ग, ऑस्ट्रेलिया पार महाद्वीप। तो ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग यानी पार ये हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है छठा देखेगा, ब्राजील में कॉफी के बागानों को किस नाम से जाना जाता है? ब्राजील में कॉफी के बागानों को तो फेजेंडा नाम से जाना जाता है। क्या जानता है दोस्तों? फेजेंडा नाम से जाना जाता है। ब्राजील में कॉफी के बागानों को दोस्तों फेजेंडा नाम से जाना जाता है, याद रखना दोस्तों अच्छे से। इसके अलावा साथ में देखिएगा, भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किस राज्य का है? भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किस राज्य का है? तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है बिहार, ग्यारह सौ दो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी जनसंख्या घनत्व है बिहार का, ठीक है। और सबसे कम है आपके अरुणाचल प्रदेश का। निम्न में से कौन सी रबी की फसल है? तो देखो चावल यहाँ पर एक खरीफ की फसल है, कपास खरीफ की फसल है, बाजरा खरीफ की फसल है, लेकिन गेहूं जो है यहाँ पर रबी की फसल है दोस्तों, याद रखना। आगे देखिएगा, मानव विकास की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था? तो आपको पता होगा डॉक्टर महबूब उल हक, डॉक्टर महबूब उल हक, महबूब उल हक ने जो है मानव विकास की अवधारणा का प्रतिपादन किया था। रोपण कृषि का प्रारंभ किसने किया था? तो जो यूरोपीय लोग हैं, यूरोपीय यूरोपीय लोगों ने दोस्तों मानव विकास के अवधारणा सॉरी रोपण कृषि का प्रारंभ किया था और रोपण कृषि की फसल आप लिख सकते हैं, जैसे चाय हो गई, कॉफी हो गई, कपास हो गया, ये ठीक है, गन्ना, ये सब रोपण कृषि के प्रमुख फसलें हैं। कोई दो फसलों के नाम लिखने हैं। अधात्विक खनिजों के दो उदाहरण दीजिएगा। हमने देखा धात्विक खनिज और दूसरा है अधात्विक खनिज। धात्विक खनिज जिसमें धातु के अंश की प्रधानता होती है, ठीक है, इसमें धातु के अंश की प्रधानता पाई जाती है, और अधात्विक खनिज जिसमें धातु की मात्रा नहीं पाई जाती है, ठीक है। और देखो इसमें मैं बात करता हूँ धात्विक खनिज में जैसे सोना है, चांदी है, तांबा है, ये आपके धात्विक खनिज में। अधात्विक खनिज में जिप्सम है, ठीक है, रॉक फॉस्फेट है, ये आप लिख सकते हैं। तो ये अभी दो ही हमें उदाहरण पूछे तो दो आपको लिखने हैं, इसमें दो उदाहरण दीजिएगा, ठीक है, तो आप लिख सकते हैं। परिवहन से क्या अभिप्राय है? परिवहन यानी परिवहन का मतलब होता है वस्तु या सेवाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना, ये क्या कहलाएगा? परिवहन कहलाएगा। आर्थिक भूगोल के कोई दो उपक्षेत्र आप लिख सकते हैं, संसाधन भूगोल, पर्यटन भूगोल, कृषि भूगोल, उद्योग भूगोल, व्यापार भूगोल, ये सब आर्थिक भूगोल के हैं, उपक्षेत्र हैं। आगे देखिएगा, आगे क्वेश्चन है आपके सामने, बेलाडिया छत्तीसगढ़ किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो ये आपके लोह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? लोह अयस्क के लिए। पेपर को अच्छे से देखें दोस्तों। नेक्स्ट, सतत पोषणीय विकास से आप क्या समझते हैं? सतत पोषणीय विकास, सतत पोष, सतत का मतलब होता है निरंतर, सतत सतत का मतलब क्या होता है? निरंतर। पोषणीय विकास यानी किसी भी हमारे पास कोई भी संसाधन है, ठीक है, उस संसाधन का प्रयोग जो है हमें ऐसे करना चाहिए कि इस संसाधन का उपयोग हम भी कर सके और आगे आने वाली पीढ़ी भी उसका उपयोग कर सके, ठीक है। कहने का मतलब है कि संसाधनों का इसमें दुरुपयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। संसाधनों का ऐसा उपयोग करें जिससे आगे आने वाली पीढ़ी भी उस संसाधन का लाभ उठा सके, यही सतत पोषणीय विकास के तहत समझाया गया है। स्मार्ट सिटी मिशन से क्या अभिप्राय है? देखो स्मार्ट सिटी मिशन की शुरुआत हुई थी 2015 में, आपको पता होगा 25 जून 2015 को इसकी शुरुआत होती है और किसने की थी? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो स्मार्ट सिटी मिशन जो आपको याद रखना, लागू कराने की जो जिम्मेदारी है वो केंद्रीय शहरी विकास मंत्रालय की है। अब स्मार्ट सिटी मिशन है क्या? तो भारत सरकार की एक तरीके से हम कह सकते हैं पहल है। क्या है? पहल है, जिसका उद्देश्य है सूचना एवं डिजिटल टेक्नोलॉजी का क्या करना, विकास करना, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हैं दोस्तों। अब उत्तर सीमा आपको 50 शब्दों में लिखनी है, अब आप देख सकते हैं, खुद लिख सकते हैं दोस्तों। विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि की चार विशेषताएं, तो कोई भी विस्तृत आप लिख सकते हैं कि देखो इसमें क्षेत्रफल, बहुत बड़े क्षेत्रफल में ये जो है प्रमुख जो फसलें हैं वो उगाई जाती हैं, ठीक है, अनाज उगाई बहुत बड़े क्षेत्रफल में, बहुत बड़ी भूमि में उगाई जाती है दोस्तों। पहला पॉइंट तो आप ये लिख सकते हैं। दूसरा, इसमें सभी जितने भी जो काम है वो मशीनों द्वारा किया जाता है, ठीक है, मशीनों द्वारा किया जाता है, ये आप लिख सकते हैं। इसके अलावा इसमें प्रमुख मुख्य जो फसल है विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि में वो है गेहूं, ठीक है, ये प्रमुख तीसरी विशेषता। चौथी विशेषता आप लिख सकते हैं कि खाद्यान्नों को सुरक्षित रखने के लिए जो है बड़े बड़े माल गोदाम बनाए जाते हैं। तो इस तरीके से ये चार विशेषता आप इसमें लिख सकते हो सत्रहवें क्वेश्चन में। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना आप सभी को। थोक व्यापार या फुटकर व्यापार में अंतर लिखेगा। थोक व्यापार क्या होता है?
थोक व्यापार देखो आप लिख सकते हैं कि ऐसा व्यापार जिसमें एक ही तरह की बहुत सी जो वस्तु है वो ढेर कर ली जाती है, बहुत सी एक ही तरह की जो है बहुत सी वस्तु को जो है वो एक जगह ढेर कर दिया जाता है, फिर उसका होता है पुनःचक्रण, एक तरीके से हम कह सकते हैं यानी कि उसका जो है पुनः उत्पादन होता है, ठीक है, उन चीज़ों को एक वापस भेजा जाता है, पुनः उत्पादन होता है, तो इसे हम कहते हैं थोक व्यापार। तो फुटकर व्यापार, इसमें क्या होता है, ग्राहक जो होता है, ग्राहक कस्टमर, वो वस्तुओं को प्रत्यक्ष रूप से खरीदता है, जैसे रेडी वाले, फेरी वाले, दुकान वाले, वो हो गए, ठीक है। अब ये देख सकते हो दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको वैसे सीरीज में मिल जाएंगे ये क्वेश्चन, अगर आपको सीरीज चाहिए ना, अगर आप सीरीज में नोट्स में ये सब मिल जाएंगे, सीरीज चाहिए तो सीरीज तीस रुपये प्राइस लगेगी। इसके अलावा आपको अगर नोट्स चाहिए और दोनों बुक के, ठीक है, आपको पता है भूगोल में दो बुक है, फर्स्ट और सेकंड, तो पचास रुपए में आपको नोट्स मिल जाएंगे। नोट्स में फुल मैटर है, ठीक है, सीरीज में तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और प्रीवियस ईयर पेपर है। अगर आपको नोट्स चाहिए तो नोट्स पचास रुपए मिल जाएंगे। मेरे व्हाट्सअप नंबर ये दे रखे हैं eight nine double five double six one three zero one, यानी व्हाट्सअप पर मिलेगी सीरीज या जो है आपको नोट्स व्हाट्सअप पर मिलेंगे पीडीएफ के रूप में। अगर चाहिए तो मैसेज कर देना आप, ठीक है। चलो, तो भारतीय कृषि की समस्या ये आप लिख सकते हो, very very most important question है, इसको आप अच्छे से याद करेंगे। ये मानचित्र के अंदर ये पूछे आपको, और जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक जिसमें भौगोलिक कारक, आर्थिक कारक, सामाजिक सांस्कृतिक कारक, वो आप अच्छे से इनको कर सकते हो। वैसे मैंने सभी करवा रखे ये क्वेश्चन। तो ये अपना पेपर था, छब्बीस क्वेश्चन थे और ये लास्ट में चार नंबर वाला क्वेश्चन है। पेपर है आपके सामने ardhvaarshik का राजस्थान बोर्ड का, इस पेपर को आप अच्छे से याद करेंगे, ठीक है। और जिनका भी भूगोल का पेपर अभी नहीं हुआ है तो ये पेपर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। बहुत से प्रश्न आपके पेपर में मिलेंगे, सभी पेपर को ध्यानपूर्वक देखें। अभी मैं उत्तर सहित आपको बताने वाला हूं, ठीक है। तो निर्देश दिए गए हैं और यह क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ प्रश्न है जो कि एक एक नंबर वाले प्रश्न है। पहला क्वेश्चन है कि आर्थिक भूगोल का उपक्षेत्र आपको पूछा है, संसाधन, सैन्य, चिकित्सा और लिंग भूगोल। तो ये आपके सामने दे रखे हैं। तो आर्थिक भूगोल का यहाँ पर जो क्षेत्र है, उपक्षेत्र है, वो यहाँ पर संसाधन भूगोल हो जाएगा। आपको पता है कि आर्थिक भूगोल के क्षेत्र है जैसे संसाधन भूगोल, पर्यटन भूगोल, कृषि भूगोल, उद्योग भूगोल, व्यापार भूगोल, विपणन भूगोल, ये सब जो है आर्थिक भूगोल के उपक्षेत्र हैं। तो यहाँ पर सैन्य भूगोल, लिंग भूगोल ये नहीं होगा, ऑप्शन नंबर इसका ए राइट हो जाएगा और ये आपके एक नंबर पक्का हो गया। नेक्स्ट आगे देखेगा, स्वर्ण कॉलर कहे जाने वाले क्रियाकलाप, स्वर्ण कॉलर कहे जाने वाले जो क्रियाकलाप हैं वो किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? पंचम क्षेत्र, चतुर्थ क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका पंचम क्षेत्र। स्वर्ण कॉलर कहे जाने वाले क्रियाकलाप किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? पंचम क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, ये भी आपको याद रखना है। इंदिरा गांधी नहर की संकल्पना किसने दी थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है वही इंदिरा गांधी नहर जिसे हम राजस्थान नहर भी कहते हैं, राजस्थान नहर। तो बताओ राजस्थान नहर या इंदिरा गांधी नहर की संकल्पना किसने दी थी? प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने, कंवर सेन ने, इंदिरा गांधी ने या डॉक्टर महबूब उल हक ने? तो इंदिरा गांधी नहर की जो संकल्पना दी थी वो आपके कंवर सेन ने दी थी, यानी इसका ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट हो जाएगा। आगे देखो चौथा क्वेश्चन आपके सामने मोस्ट क्वेश्चन है, दो देशों के मध्य होने वाले व्यापार को कहते हैं अंतर्देशीय व्यापार, बाह्य व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, स्थानीय व्यापार। तो प्यारे मित्रों दो देशों के मध्य होने वाले व्यापार को क्या कहते हैं? दो देशों के मध्य होने वाले व्यापार को कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहां पर सी जो है वो राइट हो जाएगा।
आगे देखो अखारी पानी, अखारी नहीं है दोस्तों, टाइपिंग में मिस्टेक रह चुकी है, टाइपिंग में नहीं, पेपर बनाने में प्रॉब्लम, ठीक है, उसमें थोड़ी लिखने में शायद टाइपिंग हो गई होगी। अरवानी देखो, अरवानी पानी संसद, अरवारी है, अरवारी, अरवारी, अरवानी पानी संसद कार्यक्रम ये राजस्थान के किस क्षेत्र में चलाया गया था, किस क्षेत्र में चलाया गया था, तो ये आपके चलाया गया था अलवर में, ठीक है। अखारी या अरवारी पानी संसद कार्यक्रम राजस्थान के अलवर जिले में चला था, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद देखो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न आपको पूछे हैं और मैंने कई बार आपको अच्छे से बताए भी हैं, आपको पता होगा मानव का प्रकृतिकरण क्या है। मैंने बताया था कि ये विचारधारा जो है निश्चयवाद विचारधारा है, निश्चयवाद विचारधारा। मानव का प्रकृतिकरण क्या होता है, जैसे मानव आदिम अवस्था में था तो वो प्रकृति से डरता था, प्रकृति की पूजा करता था, अधिक वर्षा होती तो ईश्वर का नाराज होना मानता था। मानव में जब बुद्धि नहीं थी, विकास, बुद्धि विकास नहीं था, मानव में बुद्धि का विकास नहीं हुआ, तो ये हमारी जो विचारधारा थी वो मानव का प्रकृतिकरण थी, ठीक है, जिसमें मानव फिर धीरे धीरे विकास करना शुरू करता है। तो यही है मानव का प्रकृतिकरण। इसी विचारधारा को नाम दिया गया था पर्यावरण निश्चयवाद विचारधारा, जिसके समर्थक माने जाते हैं रेटजल, रिटर, हेम्बोल्ट, वो आपको याद रखने हैं। कोल खड़ोच क्या है, सोवियत संघ में क्या है, सोवियत संघ में जो सामूहिक कृषि होती है, सामूहिक कृषि, सामूहिक कृषि को कहते हैं कोल खड़ोच, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। सामूहिक कृषि में सभी किसान मिलजुल कर जो है कृषि करते हैं, तो याद रखना सामूहिक कृषि को क्या कहते हैं, कोल खड़ोच कहा जाता है, कोल खड़ोच है यहाँ पर, ठीक है, कोले कोले खड़ोच, कोल खड़ोच, याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कोल खड़ोच, ठीक है। तो सोवियत संघ में सामूहिक कृषि को कोल खड़ोच कहा जाता है। आकार के आधार पर उद्योगों कितने प्रकार है, दो प्रकार है, नाम लिखिएगा, छोटे पैमाने के उद्योग और बड़े पैमाने के उद्योग। वैसे कुटीर उद्योग भी है इसका, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा देखो परिवहन जाल क्या होता है, परिवहन जाल वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। परिवहन जाल किसे कहते हैं, सड़क और रेल लाइन, सड़क और रेल लाइन के जाल को क्या कहते हैं, सड़क और रेल, ये एक तरह की सड़क हो गई और ये रेल, सड़क और रेल लाइन के जाल को क्या कहा जाता है, परिवहन जाल कहा जाता है। मानव विकास के चार स्तंभों के नाम लिखो। देखो मानव विकास के स्तंभ वेरी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, उपागम भी आपको पूछे जा सकते हैं। मानव विकास के उपागम बताओ, तो उपागम तो आय उपागम है, कल्याणपूर्वक उपागम है, आधारभूत आवश्यकता उपागम है, तीन उपागम है मानव विकास के। और मानव विकास के स्तंभों की बात करें तो जिसमें सबसे पहले आता है समता, जिसे हम कहते हैं समानता, पहला जो स्तंभ है वो है समता। इसके अलावा दूसरा आपको याद रखना उत्पादकता, कौन सा, कौन सा स्तंभ है, उत्पादकता। तीसरा आपका है सशक्तिकरण और चौथा है जो है वो आपके हैं स्थिरता। तो इस तरीके से चार मानव विकास के क्या है स्तंभ है। जनसंख्या परिवर्तन के प्रमुख घटकों के नाम बताओ, तो घटकों के नाम आप लिख सकते हैं, जैसे जन्म दर हो गया, मृत्यु दर हो गया, प्रवास हो गया, ये क्या है जनसंख्या परिवर्तन के क्या है प्रमुख घटक हैं। इसके अलावा गैरिसन नगर किसे कहते हैं, गैरिसन नगर ऐसे नगर जो छावनी नगर होते हैं, छावनी नगर जहां बड़े बड़े सैनिकों के कार्यालय होते हैं उसको कहते हैं गैरिसन नगर। जैसे गैरिसन नगर के अगर आपको उदाहरण पूछ लिया जाए तो अंबाला आपको करना है, अंबाला, या फिर आप कर सकते हैं जालंधर। ये क्या है आपके सामने, ये गैरिसन नगर है, छावनी नगर है, वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। पश्चिमी बंगाल में चावल की कितनी फसलें बोई जाती हैं, कई बार मैंने आपको बताया है।
पश्चिमी बंगाल में चावल की तीन फसलें बोई जाती हैं, एक तो है अमन, एक है आपके सामने बोस, ओस ओस, एक है बोरो। अमन, ओस और बोरो, ये आपको याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से याद रखें। चिकित्सा पर्यटन किसे कहते हैं? चिकित्सा पर्यटन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चिकित्सा पर्यटन किसे कहते हैं? चिकित्सा पर्यटन, इसमें क्या होता है, इसमें जो है कोई व्यक्ति चिकित्सा या उपचार के लिए जो है विदेशों में जाता है तो इसे हम कहते हैं चिकित्सा पर्यटन, ठीक है। या विदेशी यात्रा पर जाता है तो इसे कहते हैं चिकित्सा पर्यटन। अपने देश को छोड़कर किसी बाहर जाता है, ठीक है, चिकित्सा उपचार के लिए, तो इसे हम कहते हैं चिकित्सा पर्यटन। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किन शहरों को जोड़ती है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना ये चार शहरों को जोड़ती है, वो आप याद कर सकते हैं, जैसे दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, चेन्नई हो गया और कोलकाता हो गया। तो इस तरीके से जो है चार नगरों को जोड़ने वाली जो परियोजना है वो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना है, ये आपको याद रखना है। अब मैंने फटाफट आपके सामने क्वेश्चन बताए हैं तो इन सबको आपको याद रखना है। अब दो दो नंबर वाले क्वेश्चन लघुत्तरात्मक प्रश्न जो पूछे हैं, अब थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए आप सभी इन सभी के जो आंसर हैं वो आपको सीरीज में मिल जाएंगे। कहाँ मिलेंगे? सीरीज में मिलेंगे। सॉरी दोस्तों, सीरीज में भी मिल सकते, मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको जो है नोट्स में मिल जाएंगे, कंप्लीट नोट्स आपको मिल जाएंगे पचास रुपए में। कंप्लीट नोट्स अगर आपको चाहिए ना, भूगोल के दो बुक हैं, फर्स्ट और सेकंड, दोनों बुकों के नोट्स जो है आपको पचास रुपए मिल जाएंगे, दोनों बुक, दोनों बुक मिल जाएगी पचास रुपए में। तो मेरे व्हाट्सअप नंबर दे रखे हैं eight nine double five double six one three zero one, ये मेरे व्हाट्सअप नंबर दे रखे हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए तो इन नंबरों पर मैसेज कर देना, व्हाट्सअप पर पचास रुपए में आपको दोनों बुक मिल जाएगी, ठीक है, पीडीएफ के रूप में मिलेगी, व्हाट्सअप पर मिलेगी। अगर आपको सीरीज चाहिए तो सीरीज की अलग से प्राइस लगेगी, सीरीज तीस रुपए में मिल जाएगी। सीरीज में क्या होगा, चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे आपको दस, ठीक है। तो ये सीरीज है, अगर सीरीज चाहिए तो मैसेज कर देना मुझे व्हाट्सएप पर, ओके। चलो तो रोपण कृषि की विशेषता आपको याद रखनी है, कुटीर व लघु उद्योग में अंतर आपको याद रखना है, हरित क्रांति की उपलब्धियां क्या क्या है वो भी आपको याद रखने हैं, ये नोट्स में आपको मिल जाएंगे। भारत के उपग्रह संचार प्रणाली का विश्लेषण अध्ययन करना है और भारत के ग्रामीण बस्तियों को कितने प्रकारों में वर्गीकृत किया है कि नहीं, दो का उल्लेख करना है आपको। आपको पता होगा ग्रामीण बस्तियों में तो हम मैं बता देता हूँ, वैसे आपको पता ग्रामीण बस्तियों को चार भागों में बांटा गया है, जैसे गुच्छित बस्ती है, अर्धगुच्छित बस्ती है, पल्ली बस्ती है, प्रक्षेपित बस्ती है, इस प्रकार से चार। कोई भी दो बस्ती के बारे में आपको लिखना है, इसमें गुच्छित बस्ती के बारे में भी लिख सकते हो, अर्धगुच्छित बारे में लिख सकते हो, कोई भी आपको जो मर्जी है, ठीक है। आगे देखिए का बाईसवां क्वेश्चन है कि विश्व के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाएगा, जैसे ब्राजील आपके सामने दे रखा है, जापान दे रखा है, प्रशांत रूस, ये आपको मैप में दर्शाना है दोस्तों, ठीक है। बाईसवां देख सकते हो, मैप में दर्शाना है, सूरत है, कानपुर है, बेंगलोर है, आंध्र प्रदेश, भारत के मैप में आपको दर्शाना है, ठीक है। और भारतीय कृषि की कोई तीन समस्या आपको लिखनी है, इसमें कौन कौन सी समस्या है, भारत में खनिजों के वितरण को आपको समझाना है। और ये लास्ट क्वेश्चन है आपके इस चैप्टर का जो कि पूछा है कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले आर्थिक कारक। मैं तो हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट कहता हूं कि इस पर्सन को तो आप अच्छे से याद कर लेना। मैं इतने सारे पेपर करवा रहा हूं, जितना मुझे एक्सपीरियंस है, मैं इतने सारे मैंने पेपर करवा रहा हूं Geography के, तो इसमें यह बार बार पूछा जा रहा है, तो इस पर्सन को तो आपको अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है। वितरण को प्रभावित करने वाला आर्थिक कारक, आर्थिक कारक में या तो भौगोलिक कारक पूछेगा या आर्थिक कारक पूछेगा। आर्थिक कारक में आप लिख सकते हैं नगरीकरण हो गया, औद्योगिकरण हो गया, खनिज हो गए, ये आर्थिक कारक के अंदर आएंगे। अगर भौगोलिक का पूछता तो भौगोलिक में भू आकृति, जलवायु, मृदा कैसे क्या है, वो सब भौगोलिक के अंतर्गत आती। अब दोस्तों इस तरीके से हमने पचास क्वेश्चन देखे। पहला क्वेश्चन है भरमौर जनजाति क्षेत्र स्थित है पंजाब, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा। सब क्वेश्चन नोट्स में से बनाए हैं, जो पूरा पूरा पेपर नोट्स में से छपा है। अगर आपने नोट्स पढ़े होंगे तो नोट्स में से ही है सभी क्वेश्चन।
नोट्स अगर आप चाहिए नोट्स आपको, तो नोट्स की प्राइस है पचास रुपये, ठीक है। नोट्स आपको व्हाट्सएप पर मिलेंगे, मेरे नंबर है ये eight nine double five double six one three zero one. अगर आपको चाहिए ना तो इन नंबरों पर मैसेज कर देना आप, ठीक है। नवासी पचपन छियासठ तेरह जीरो एक व्हाट्सएप पर मिलेंगे आपको, पीडीएफ के रूप में मिलेंगे। नोट्स चाहिए, भूगोल के दो बुक हैं, दोनों बुक मिल जाएंगे पचास रुपये में। अगर आपको चाहिए तो मैसेज कर देना। तो पहला क्वेश्चन हमें ये पूछा था कि भरमौर जनजातीय क्षेत्र कहाँ स्थित है, तो ये आपके हिमाचल प्रदेश में स्थित है। कहाँ स्थित है? हिमाचल प्रदेश आपको करना था इसमें, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन इसमें यह पूछा था कि ग्रामीण बस्ती का जो प्रकार है वो कहाँ पाया जाता है। राजस्थान बोर्ड जिनका अभी पेपर नहीं हुआ तो ये पेपर अच्छे से पढ़ लेना दोस्तों। ग्रामीण बस्ती का प्रकार है, देखो गुच्छित बस्ती, अर्धगुच्छित बस्ती, पल्लीकृत बस्ती, उपयुक्त सभी यहाँ पर हो जाएगा। ये सभी ग्रामीण बस्ती के प्रकार हैं। देखो गुच्छित बस्ती, अर्धगुच्छित बस्ती, पल्लीकृत बस्ती, एक है आपके सामने प्रक्षेपित बस्ती, एक और है। तो इस प्रकार से चार जो है वो ग्रामीण बस्तियों के प्रकार हैं जो कि आपको याद करने थे। तो इसका ऑप्शन नंबर डी यहाँ राइट हो जाएगा। सब क्वेश्चन मेरे करवाए हुए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तृतीय क्रियाकलाप है? अब खेती तो देखो आपको पता होगा प्राथमिक में आता है, बुनाई करना, आखेट, आखेट का मतलब शिकार करना, ये सब आपके प्राथमिक में आएंगे। व्यापार ये आएगा आपके तृतीय क्रियाकलाप में, किसमें आएगा? तृतीयक में। तो यहाँ पर तृतीय क्रियाकलाप पूछा तो व्यापार हो जाएगा इसका डी। ये क्वेश्चन भी मैंने आज ही करवाया था, आपको पता होगा। नेक्स्ट है द पॉपुलेशन बम पुस्तक के लेखक कौन है? द पॉपुलेशन बम, याद रखें द पॉपुलेशन बम। देखो ये भाई ने भेजा है, नितिन नाम है उनका, उन्होंने भेजा लेकिन क्वालिटी में सही नहीं भेजा है। तो इसी प्रकार से आप क्वालिटी से अच्छी क्वालिटी में भेजो आप। द पॉपुलेशन बम पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक है दोस्तों आपको याद रखना है एहरलिच। कौन है? एहरलिच। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। आगे है मेगा, मेगा सिटी किसे कहते, सॉरी मेगा नगर की जनसंख्या कितनी है? मेगा नगर की मैंने बताया था कि एक लाख से अधिक <coughs> सॉरी एक लाख से अधिक जनसंख्या हो जाएगी तो एक लाख की जनसंख्या, एक लाख तक की जनसंख्या तो वो नगर कहलाएगा। अगर पचास दस लाख से अधिक जनसंख्या हो जाएगी तो वो महानगर कहलाएगा, महानगर। जब पचास लाख की जनसंख्या हो जाएगी, पचास लाख जनसंख्या, तो वो कहलाएगा मेगा नगर। तो यहाँ पर मेगा नगर जो है ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, पचास लाख से अधिक जनसंख्या मेगा नगर कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिएगा, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है, national national remote sensing centre यानी कि एनआरडीसी ये कहाँ स्थित है? तो ये तो आपके हैदराबाद में स्थित है, हैदराबाद में, ठीक है, हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है, याद रखना, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। NRDC national national remote sensing centre. Garrison नगर क्या होते हैं? गैरिसन नगर यानी जो छावनी नगर होते हैं, छावनी नगर उनको कहते हैं गैरिसन नगर, ठीक है, जहाँ सैनिकों के बड़े कार्यालय होते हैं बड़े बड़े। इसके उदाहरण भी आप लिख सकते हैं, गैरिसन अंबाला, जालंधर, ये आज ही मैंने करवाए थे दोस्तों, अगर आपको आपने वीडियो देखा होगा मेरा लाइव में, ठीक है, लाइव में करवाए थे मेरे सब प्रश्न ये। वनों पर आधारित किन्हीं दो उद्योगों के नाम बताओ। अब आप कोई भी लिख सकते हो, जैसे फर्नीचर उद्योग हो गया, ठीक है, इसके अलावा भवन निर्माण, ये आप लिख सकते हैं, वनों पर आधारित है ये, ठीक है। चलो हाँ, इसके अलावा एल एन सी सैंपल के अनुसार मानव भूगोल की प्रमुख परिभाषा लिखनी थी। इन्होंने परिभाषा दी थी अस्थिर पृथ्वी, अस्थिर पृथ्वी और क्रियाशील मानव के बीच परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है। तो ये इन्होंने ये परिभाषा दी थी एल एन सी सैंपल की। वैसे सब मेरे करवाए हुए हैं। संचार के व्यक्तिगत साधनों के दो उदाहरण बताओ। तो संचार के व्यक्ति आप रेडियो लिख सकते हो, टेलीविजन लिख सकते हो, इंटरनेट लिख सकते हो, ये संचार के तो साधन है दोस्तों व्यक्तिगत। किन्हीं दो रोपण कृषि फसलों के नाम बताने थे। अब रोपण कृषि में आपको पता होगा, एक तो चाय होगी, कॉफी है, कपास है, गन्ना है, ये रोपण फसलें, रोपण फसलें हैं, ठीक है। विश्व में सबसे अधिक प्रयोग में लाए जाने वाला जलमार्ग कौन सा जो व्यस्त है वो है उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग, वो करना था इसमें, ठीक है। रुको और जाओ निश्चयवाद संकल्पना मैंने करवा दिया ये। इसका कौन था? ग्रिफिथ टेलर थे, ग्रिफिथ टेलर, ग्रिफिथ टेलर। रुको और जाओ निश्चयवाद की संकल्पना किसने प्रतिपादित की थी? ग्रिफिथ टेलर ने की थी। जनसंख्या परिवर्तन के घटक मैंने बताया था दो पर, वैसे घटक दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है नेचुरल घटक, नेचुरल एक होता है इंडस्ट्री घटक। नेचुरल में जन्म दर, मृत्यु दर और इंडस्ट्री में वो आ गया अपना प्रवास वाला। तो आप डायरेक्ट लिख सकते थे इसमें जन्म दर, मृत्यु दर और प्रवास, ये क्या है जनसंख्या परिवर्तन के घटक हैं, ठीक है। ये लिखना था जी। जल संभर प्रबंधन ये कल करवाया था मैंने अभी आपको। जल संभर प्रबंधन यानी धरातली जल और भौम जल दोनों को संरक्षण प्रदान करना, दोनों को बचाना, धरातली जल को बचाना, भौम जल को बचाना, यही कहलाएगा जल संभर प्रबंधन, ठीक है, यानी जल को बचाना। इसके अलावा धात्विक खनिज और अधात्विक खनिजों में अंतर भी बता दिया मैंने। धात्विक खनिज ऐसे खनिज जिसमें धातु की मात्रा पाई जाती है, अधात्विक खनिज जिसमें धातु की मात्रा नहीं पाई जाती है, वो लिखने थे इसमें। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ पर एक संक्षिप्त टिप्पणी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी, ठीक है। भारत में गंदी बस्तियों की समस्या का समाधान, ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन आपने कर लिए होंगे। पतन विदेशी व्यापार के केंद्र बिंदु स्पष्ट करो, दो दो नंबर वाले। इसके अलावा तीन नंबर में भारत में तीव्र जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने के क्या क्या उपाय हो सकते हैं स्पष्ट कीजिएगा। ये सब आपको सीरीज में या नोट्स में मिल जाएंगे, नोट्स में मिल जाएंगे सब क्वेश्चन, ठीक है। चलो अथवा में क्या है, भारत में जनसंख्या के घनत्व को, घनत्व के स्थानिक वितरण की विवेचना करें, जनसंख्या घनत्व। भारत में स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात कृषि के विकास की महत्वपूर्ण नीतियों का वर्णन कीजिए, कृषि के विकास की महत्वपूर्ण नीतियों का वर्णन करना है। भारतीय कृषि की समस्या वर्णन ये करवा दिए दोस्तों, आपको पता होगा। मानव विकास के चार स्तंभों की व्याख्या करें। उपागम की मैंने आपको करवाए थे, उपागम कौन कौन से हैं, आय, कल्याणपूर्वक, आधारभूत आवश्यकता, उपागम, ये करवाए थे ना मैंने। विश्व में जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले भौगोलिक कारक, अब भौगोलिक कारक मैंने बताया था, जैसे भूमि कैसी है, ठीक है, जलवायु किस प्रकार की है, मृदा किस प्रकार है, ये आपके भौगोलिक कारक में आ गए थे। तो ये आपको तीन नंबर मिल रहे थे, इसमें मैंने अच्छे से आपको करवा दिया। वेतन को प्रभावित करने वाला आर्थिक, आर्थिक कारक में देखो जनसंख्या वेतन, आर्थिक में तो आपको पता होगा नगरीकरण है, औद्योगिकरण है, खनिज है, ये आपके आर्थिक कारक में आ गए। दिए गए मानचित्र में आपको ये दर्शाना था, सिडनी है, शिकागो है, मॉस्को है, लंदन है। इसके अलावा अथवा, इसके अलावा आगे पच्चीसवां दे रखा है कि दिए गए कौन सा अथवा में नहीं दे रखा क्या, हाँ ये सिंगरौली, रानीगंज, कोरबा, झारिया, ठीक है, ये आपको दर्शाना थे मैप में। चलो तो ये पेपर था छोटा सा, बिल्कुल इजी पेपर है, ठीक है। और ये राजस्थान बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है, जिनका पेपर नहीं हुआ है तो सभी अच्छे से नोट करेंगे। वैसे तो एनसीईआरटी सिलेबस लागू है, सभी बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है। ये पेपर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। और 100% यहाँ से इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जाने वाले हैं, तो आपको वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। और हाँ दोस्तों, ये देख सकते हो, अभी आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके बड़े प्रश्न, इसके छोटे प्रश्न, इन सभी प्रश्नों को दोस्तों Mukesh mahendra education अपना एक नया चैनल है, आपको पता होगा, बड़ा चैनल है Mukesh mahendra education, उस चैनल पर जो है इसको हल करवाएंगे दोस्तों। Mukesh mahendra education चैनल पर हल करवाएंगे। वैसे अपना ये चैनल महेंद्र ब्यावर कोचिंग नया चैनल है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलो, तो ये आपके सामने दोस्तों दे रखे हैं बहुविकल्पीय प्रश्न, आप देख सकते हैं। और इसी प्रकार से आपके पेपर पूछे जाने वाला दोस्तों, ये देख सकते हो प्रमुख क्वेश्चन बहुविकल्पीय प्रश्नों के अंदर देखो, ये पॉइंट बाय पॉइंट आपके सामने दे रखे हैं, आधे आधे नंबर के अंदर ये क्वेश्चन आपको पूछे हैं, ठीक है। तो आप वीडियो को रोक रोक कर लिख सकते हैं, है जैसा का जैसा पेपर आपके आने वाला है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों के बीच इसको शेयर करना है। ये देख सकते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और इन सभी प्रश्नों के जो हल है दोस्तों वो लाइव क्लास के माध्यम से आपको कवर करवा दिए जाएंगे सभी क्वेश्चन, ठीक है। तो लाइव क्लास हमारी सात बजे चलती है, जरूर जुड़े आप सभी। और ये देख सकते हो दोस्तों, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न आपको पूछे हैं। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न में ये देखो तीन पॉइंट है, ये भी आपके आधे आधे नंबर के हैं, ठीक है, ये देख सकते हो। इसके अलावा प्रमुख आगे दे रखा है, ये भी देखो ट्रक कृषि, खनन नगर के दो उदाहरण, प्रौद्योगिकी ध्रुव का कोई एक उदाहरण, भारत में प्रथम जनगणना, रानीगंज कोयला क्षेत्र, ये देखो ये आधे आधे नंबर के अंदर आपको पूछे हैं, ठीक है। तो आप सभी चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। इसके अलावा दोस्तों मैं बात करता हूं आपके सामने लघुत्तरात्मक प्रश्न देखते हैं। अब जो लघुत्तरात्मक प्रश्न है वो आपके डेढ़ डेढ़ नंबर के है दोस्तों, डेढ़ डेढ़ नंबर के, ठीक है। तो देख सकते हो तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारह, बारहवां, ये क्वेश्चन आपके सामने। तीसरा सामाजिक भूगोल के उपक्षेत्र पूछे आपको, प्रवास का सामाजिक परिणाम क्या है। ये सब जो क्वेश्चन है इन सब के आंसर आपको लाइव क्लास में अच्छे से कवर करवा दिए जाएंगे। तो आप पहले जो है इन क्वेश्चन को अच्छे से आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। मोस्ट क्वेश्चन है सभी। और ये आपका स्टार्ट होता है खंड से, और खंड से में आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे हैं, दो दो नंबर के हैं दोस्तों, आप देख सकते हो ये, जिसमें स्वेज और पनामा नहर की तुलना पहला क्वेश्चन आपके सामने तेरहवां दे रखा है, जिसमें स्वेज और पनामा नहर की स्थिति क्या है, नहर की लंबाई चौड़ाई कितनी क्या है, जल बांधक प्रभावित देश कौन कौन से हैं वो बताने आपको। और ये जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक, अच्छे से इस पेपर को नोट करना, ऐसा का ऐसा same to same copy paper आपके आएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये देख सकते हो निबंधात्मक प्रश्न तीन तीन नंबर में आपको पूछे दोस्तों। निबंधात्मक प्रश्न कच्चे माल के आधार पर उद्योगों को यहाँ पर समझाइए। देखो ये सत्रहवां सूती वस्त्र वाला, और ये अठारहवां क्वेश्चन है दोस्तों, देख सकते हो आप सभी यहाँ पर मानचित्र पूछा है स्वेज नहर और पार साइबेरियन रेल मार्ग के बारे में।
अथवा में भी दे रखा चाहो तो आप खेतड़ी, दुर्गापुर, विशाखापट्टनम ये आप कर सकते हैं। खेतड़ी तो राजस्थान में है, आपको पता झुंझुनू, और विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश, दुर्गापुर महाराष्ट्र के अंदर है। तो ये कुल मिलाकर आपको मैप में भरना, अगर मैप भरना आता है तो कोई टेंशन नहीं दोस्तों, आसानी भर देंगे। वैसे आपको राज्य आने चाहिए मैप में, मैंने राज्य का वीडियो डाल रखा कि मैप कैसे भरे, ठीक है, तो उसको आप जरूर देखें। वो च-, Mukesh mahendra education चैनल पर है, तो सभी जाके उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और महेंद्र भैया और कोचिंग इसको भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। तो इस पेपर का हल जो है Mukesh mahendra education पर करवाएंगे। ये आपके सामने बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पेपर है, इसको आप अच्छे से नोट करें। ओके, जय हिंद, जय भारत।